12 जून से 18 जून तक का समय कुंभ राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि 12 जून से 18 जून तक आपके लिए किस तरह के परिवर्तन होने वाले हैं। इन सात दिनों में कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, क्या योग बनेंगे, क्या ग्रहों नक्षत्रों का प्रभाव होगा और इन सभी का जो प्रभाव है वो आपकी दिनचर्या को, आपके जीवन के हर एक क्षेत्र को कैसे प्रभावित करेगा, बनने वाले योग, होने वाले परिवर्तन और उनसे होने वाला प्रभाव, सब कुछ जानेंगे विस्तार से। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो 12 से 18 जून तक की बात कर रहे हैं और यहाँ अगर मैं चंद्रमा की स्थिति देखूं, क्योंकि ये राशिफल चंद्रमा पर आधारित है, चंद्र राशि पर आधारित है, तो चंद्रमा मीन राशि से गोचर करते हुए यहाँ मिथुन राशि तक जाएंगे। मिथुन और वृषभ, मेष और मीन, इन चार भावों में चक्रिय सक्रिय रहेंगे और उसी के अनुसार आपकी जो दिनचर्या है उसमें भी परिवर्तन देखने को मिलेंगे। अब यहाँ दो ग्रहों का राशि परिवर्तन भी इस दौरान होगा। पहला परिवर्तन तो होगा सूर्य का, जो कि पंद्रह जून को होगा। सूर्य क्या करेंगे, मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे सूर्य, और बुध की ये राशि है, यहाँ इनका परिवर्तन बहुत अच्छे से देखने को मिलेगा। दूसरा परिवर्तन होगा सत्रह जून को। अब यह सत्रह जून को जो सूर्य सत्रह जून को जो होगा वो होगा शनि का, जो आपकी राशि के स्वामी है, और ये इस महीने का सबसे बड़ा परिवर्तन है, क्योंकि शनि कुंभ राशि में जो विराजमान है आपकी लगन में, वो वक्री हो जाएंगे। वक्रस्थ होना यानी उल्टी चाल चलते हुए प्रतीत होना, सबसे बड़ा परिवर्तन ये होगा। और इसका परिवर्तन का जो बदलाव का, इसका जो प्रभाव है वो भी आपको अच्छे से देखने को मिलेगा। तो ये कुछ ऐसे परिवर्तन हो गए। आ, बाकी जो योगों की अगर बात की जाए तो काफी अच्छे योग इस सप्ताह में आपके लिए बनने वाले हैं। कई तरह के योगों का निर्माण इस सप्ताह में होगा जो आपके लिए परिवर्तन देने वाले होंगे। गज केसरी योग, सर्वार्थ सिद्धि योग, द्विपुष्कर योग, कई तरह के राजयोग का निर्माण होगा जो आपके लिए परिवर्तनशील रहेगा। तो चलिए अब विस्तार से जान लेते हैं कि 12 जून से 18 जून क्या लाभ होंगे, क्या सावधानियां रखनी है, क्या शुभ समय रहेगा, हर एक चीज के बारे में। तो यहाँ देखिए, कुंभ राशि के लोगों के लिए मैं बता दूं कि ये सप्ताह आपके लिए खुशियों भरे अवसर तो लेकर आया ही है, साथ में आपके लिए सौभाग्य की प्राप्ति भी लेकर आया है। इस सप्ताह में आपको बहुत कुछ प्राप्त होने वाला है जो वाकई में जीवन में यादगारी बना देगा, यादगार बना देगा आपके जीवन को। आपके अंदर इस सप्ताह में साहस देखने को मिलेगा, आत्मविश्वास बहुत अधिक होगा, जिसकी मदद से आप कई तरह की बड़ी उपलब्धियां भी हासिल कर सकते हैं, या मैं कहूं तो महान उपलब्धियां हासिल कर सकते हैं। खास तौर से इन राशि के मैं उन लोगों की बात करूं जो स्टूडेंट हैं, जो किसी शोध के कार्य से जुड़े हैं, तो बहुत अच्छा समय ये आपके लिए रहेगा।
और साथ में आराम करने का भी रहेगा। अगर आप काफी समय से बड़े थकान भरे कामों से जुड़े हुए हैं तो थकान का भी उतारने का आपको मौका मिलेगा। आराम करने का मौका पर्याप्त होगा आपके पास। पर आपकी पर्सनल लाइफ हो या आपकी प्रोफेशनल लाइफ हो, हर समय में आप एक आशावादी दृष्टिकोण बनाकर रखेंगे और जब आशावादी दृष्टिकोण होता है तो वो आपको खुशी भी देता है और हर चुनौती से लड़ने की ताकत भी देता है। इसी तरह से अपने कॉन्फिडेंस को बनाए रखना है। आप अपने परिवार के साथ बेहतर समय बिताएंगे, अद्भुत समय बिताने का मौका इस सप्ताह में आपको मिलेगा। भाई बहनों के साथ अच्छे से बातचीत होगी, महत्वपूर्ण चर्चाएं भी हो सकती हैं और अगर किसी भी चीज में आपको उनके सहयोग की आवश्यकता थी तो उनका सहयोग भी आपको मिलेगा। साथ में अगर आपका सहयोग उनको चाहिए तो वो भी आप जरूर दें। आपके बच्चे आपको बड़ी खुशी देंगे और आपको गर्व भी महसूस करवाएंगे। उनकी वृद्धि और उनके विकास के लिए अपना पूरा ध्यान उनके ऊपर केंद्रित आपको करना होगा। प्रोफेशनल रूप की अगर बात करें तो ये अवधि आपके विकास के लिए, आपकी सफलता के लिए एक अच्छे अवसर लेकर आई है। ये सात दिन आपके लिए विशेष रूप से बिजनेस में बहुत अच्छे हैं। आपके काम हो गए, आपके प्रोजेक्ट हो गए, उनमें कुशलता से उन सभी को आप पूरा कर पाएंगे। आपके कलीग्स हो गए, आपके सहकर्मी हो गए, उनके साथ अच्छी बातचीत कर पाएंगे। वैज्ञानिक क्षेत्रों के स्टूडेंट्स की अगर बात कही जाए तो उनके लिए स्वास्थ्य के लिहाज से तो समय ही काफी अच्छा है, साथ ही आपकी पढ़ाई के लिए, आपके रिसर्च के लिए भी अनुकूल रहेगा। आपको बहुत अधिक अवसर की प्राप्ति होगी। अपनी प्रगति के लिए आपके सीनियर्स का सपोर्ट मिलेगा। आप पढ़ाई के लिए, अपने रिसर्च के लिए आप कहीं इस समय बाहर भी जा सकते हैं। आपको स्कॉलरशिप मिलने के चांसेस भी बन रहे हैं। तो इन अवसरों का पूरे तरीके से ध्यान रखें, क्योंकि ये समय आपके लिए, आपकी भलाई के लिए और आपके फ्यूचर की प्लानिंग के लिए बहुत अच्छा है। अपनी सेविंग्स के लिए आप इस समय ज्यादा देख, ज्यादातर क्या आशा रखेंगे कि अपनी सेविंग्स को आप बढ़ा सकें और किसी तरह के इन्वेस्टमेंट पर भी ध्यान दे सकते हैं। निवेश के कई अवसर मिलेंगे, लाभदायक कुछ विरासत भी मिल सकती है। विरासत मिलने का भी योग आपके लिए बना हुआ है। अपने कोई भी कदम जब आप उठाते हैं तो उस कदम को उठाने से पहले दो बार जरूर सोचें ताकि वो आपको गलत कदम ना दिखे। लव रिलेशन की बात करें तो आपको अपने पार्टनर पर पूरा विश्वास होगा, एक क्वालिटी वक्त बिता पाएंगे और खास पलों की प्लानिंग करेंगे। विश्वास और विकास ये गहरा रहेगा। पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ, इनमें आप खुलकर बातचीत कर पाएंगे, अपने ओपिनियंस को सबके सामने रख पाएंगे, विचार साझा कर पाएंगे, एक दूसरे को बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। परिवार के समय बिताने के लिए प्राथमिकता आपको रखनी चाहिए और साथ ही आपका विकास भी होगा, पर्सनल तौर पर भी और प्रोफेशनल तौर पर भी। कुछ सकारात्मक चीजें होंगी जो आपको आकर्षित करेंगी। आध्यात्मिक तौर पर भी आप रुचि आपकी रहेगी, यानी आध्यात्मिकता भी आपके अंदर इस दौरान देखने को मिल सकती है। बाकी देखिए आ, कुछ यहाँ चंद्रमा की जो स्थिति है वो जब मेष राशि में होगी, बृहस्पति में, बृहस्पति के साथ चंद्र की युति होगी तो गजकेसरी योग बनेगा तीसरे भाव में, तब आपको अपने किए गए निवेश से लाभ मिलने के ज्यादा योग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। और यहाँ छोटी मोटी बाधाएं तो आ सकती हैं, लेकिन हर एक बाधा का सामना कर पाएंगे और आगे बढ़ भी पाएंगे आप। साथ में जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने अगर पिछले समय में कुछ गलतियां की थी तो उनसे आपको सीख लेनी है। शिक्षा की तरफ अच्छा समय है, बहुत अच्छा है, पढ़ाई लिखाई के लिए बहुत अच्छा है, सफलता प्राप्त कर पाएंगे। और साथ ही आपको अपने शिक्षकों की जरूरत भी पड़ेगी और अगर आपको जरूरत उनकी महसूस होती है तो आप उनकी जरूरत जरूर लें। 15 जून को सूर्य का राशि परिवर्तन है। सूर्य का राशि परिवर्तन कुंभ राशि के लोगों के लिए अच्छा रहेगा, अच्छे रिजल्ट देने वाला होगा, क्योंकि पंचम भाव में होगा। पंचम भाव में सूर्य बैठकर हमेशा बहुत अच्छे रिजल्ट देते हैं, आपको आत्मविश्वासी बनाते हैं, आपके कर्म के प्रति आपको सक्रिय बनाते हैं। दूसरा जो सूर्य का है, शनि का है, शनि आपकी राशि के स्वामी हैं, आपकी लग्न में बैठे हैं, वक्री हो जाएंगे, वक्रस्थ होकर उल्टी चाल चलते हुए प्रतीत होंगे, तो इनका भी फल आपको देखने को मिलेगा। बस आपको क्या करना है, अपने थोड़ा से अपने जो खर्चा है उस पर ध्यान रखना है, बाकी चीजें आपके लिए अच्छी रहने वाली हैं। कुछ ऐसे उपाय आप जरूर कर सकते हैं जो उपाय आपके लिए अच्छे रहेंगे, बेहतर रहेंगे। कई तरह के योग हैं जो योग आपको अच्छे रिजल्ट देंगे, जैसे सर्वार्थ सिद्धि हो गया, अमृत सिद्धि हो गया, इन योगों का प्रभाव इस सप्ताह में बहुत अच्छे से आपको देखने को मिलेगा। सप्ताह में अगर मैं 5 दिन की बात करूं तो वो 5 दिन आपके लिए बेहद अच्छे रहने वाले हैं। यहाँ 13, 14 और 15 जून का दिन बहुत अच्छा है। उसके बाद 18 जून का दिन काफी अच्छा है आपके लिए, और 17 ये दिन ऐसे हैं जब आपके काम भी बनेंगे, आपके काम के द्वारा आपको लाभ भी होगा। उपाय की अगर मैं बात करूं, क्या उपाय आप कर सकते हैं, क्या उपाय आपके लिए सर्वश्रेष्ठ साबित होंगे, तो उपाय के तौर पर शनि के उपाय आपको जरूर करने चाहिए, क्योंकि शनि अभी वक्री भी होने वाले हैं और शनि के आपको पता ही है मजदूर वर्ग की सेवा करना। अभी गर्मियां हैं तो उसमें आप चप्पल दान कर सकते हैं लोगों को, तो बहुत अच्छा रहेगा, या छाता दान कर सकते हैं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।